Hello everyone, this is Shobhit Nirwan. साल का वो समय आ चुका है जिसके लिए आपने साल भर बैठ के पढ़ाई करी थी, साल का वो समय आ चुका है जिसके लिए आपने रात भर बैठ के रगड़ा था, साल का वो समय आ चुका है जिसके लिए आपने रात दिन कुर्बान करे थे। इस समय पे ना डरना बिल्कुल नहीं है, घबराना बिल्कुल नहीं है। इस समय पे आपको एक मॉरल सपोर्ट की बहुत नीड है। मैं आपका एक बड़ा भैया हूं, मैं आपको अपना छोटा भाई बहन समझूंगा। ये समझ लेना कि यार तीन चार साल बड़े एक भैया हैं जिसको बोर्ड के बारे में पूरी नॉलेज है, इन्होंने अपने बोर्ड के एग्जाम में फोड़ा है, ये हमें वो सारी चीजें बताने वाले हैं जिससे कि आप भी फोड़ के आओगे। क्या क्या चीजें आपको लास्ट मिनट पर ध्यान रखनी है, क्या क्या चीजें आपको प्रेजेंटेशन में ध्यान रखनी है, हर एक चीज जिससे मैंने अपने बोर्ड के एग्जाम में महारत हासिल करी थी वो मैं आपको बताने वाला हूं। इसलिए डरना बिल्कुल नहीं है। देखो एक चीज मैं हर साल बोलता हूं बच्चों को, जरूरी नहीं है आपका हर एक चीज कंप्लीट हो, आखिरी में कुछ ना कुछ चीज छूट ही जाती है। पर कम पढ़कर भी जो बच्चा फोड़ के आए उसे लेजेंड कहते हैं, और आप सभी एक लेजेंड हो। फिर बोल रहा हूं ध्यान से सुनना, कम पढ़कर भी जो बच्चा फोड़ के आए उसे एक लेजेंड कहते हैं, और आप सभी एक लेजेंड हो। इसी नोट पे शुरुआत करते हैं आज की वीडियो की। कमेंट कर दो नीचे, हाँ भैया फोड़ के आऊंगा, हाँ भैया फोड़ के आऊंगी, ये कमेंट आ जाना चाहिए। इसी नोट पे आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। देखो यार, हिंदी का एग्जाम है आपका, हिंदी के एग्जाम में आपको क्या क्या चीजें ध्यान में रखनी है, सिलेबस आपका हो गया होगा, वो हर एक बंदा बता देता है। मैं आपको वो बताने वाला हूं जहां पे आपके नंबर कट सकते हैं। आसान एग्जाम है पर नंबर कटने के बहुत ज्यादा चांसेस होते हैं। तो आखिरी में आपको क्या क्या चीजें ध्यान रखनी है, कैसे आपको प्रेजेंटेशन करके आनी है जिससे कि आप एक अच्छे नंबर लेके आओ, वो सारे पॉइंट्स मैं आज आपके सामने डिस्कस करने वाला हूं। शुरुआत करते हैं वीडियो की। सबसे पहली चीज भैया, कहां कहां पे नंबर कट सकते हैं। नंबर कटने के दो ही चांसेस होते हैं, या तो आपने स्पेलिंग में गलती करी हो या फिर आपने फॉर्मेट में गलती करी हो। यही दो चांसेस होते हैं। टीचर के पास इतना टाइम नहीं है, वो बैठ के आपके हर एक वर्ड को नोट करेगा, हर एक वर्ड को बैठ के लिखेगा, हर एक वर्ड को बैठ के चेक करेगा। नहीं, उसने देखा फॉर्मेट गलत है, नंबर काट देगा। उसने देखा कोई एक वर्ड आपने बड़ा सा लिख रखा है, वो देखेगा इसकी स्पेलिंग सही है क्या, गलत है, नंबर काट देगा। तो इसलिए इन दोनों से आपको कैसे बचना है, यहां पे आपको गलती कैसे नहीं करनी है, वो मैं आपको आगे बताऊंगा। शुरुआत से लेके एंड तक ध्यान से देखना पूरी वीडियो, बहुत इंपॉर्टेंट है, चाहे टू एक्स पे देख लेना, बहुत इंपॉर्टेंट है। अब हम बात करते हैं कि यार किस क्रोनोलॉजी में आपको पेपर करना है, किस सीक्वेंस में आपको पेपर करना है। सबसे पहली चीज है आपको उठाना है रीडिंग सेक्शन। क्यों भैया पहले रीडिंग क्यों उठाएं? लॉजिक है इसके पीछे। देखो, जब आप एग्जाम देने जाते हो, जब आप एग्जाम सेंटर में घुसते हो, तो आपका माइंड एकदम फ्रेश फ्रेश है, अभी कोई ज्यादा इंफॉर्मेशन आपके अंदर नहीं घुसी हुई है, आप नहा के गए हो, एग्जाम सेंटर में घुसे हो, काम माइंड से घुसे हो। इस काम माइंड से आपको ये रीडिंग सेक्शन को पढ़ना है, इस पैसेज को पढ़ना है। मान लो आपने इस रीडिंग सेक्शन को आखिरी में कर लिया, क्या होगा? आखिरी में जल्दीबाजी में जल्दी जल्दी से रीड करोगे, क्या पता गलत कर दो। रीडिंग सेक्शन फ्री के फुल Marks होते हैं, यहाँ पे गलती कर दोगे। तो इसलिए रीडिंग सेक्शन जाती सबसे पहली चीज है, ये करोगे। रीडिंग सेक्शन में क्या क्या ध्यान रखना है, पहले एक बार क्वेश्चन पढ़ लेना। ये नहीं कि पहले पैसेज पढ़ने बैठ गए, फिर उसके बाद क्वेश्चन पढ़ रहे हो, फिर पैसेज पढ़ रहे हो, फिर क्वेश्चन पढ़ रहे हो, फिर पैसेज पढ़ रहे हो और क्वेश्चन ढूंढ रहे हो। नहीं, एक बार पहले क्वेश्चन पढ़ लो, जल्दी से पीछे पलट के देख लो क्वेश्चंस क्या क्या है। अब आपके बैक ऑफ द माइंड में वो क्वेश्चन चले गए हैं। जब आप पैसेज रीड कर रहे होगे, आपके दिमाग में आएगा यार इससे रिलेटेड कोई क्वेश्चन था शायद, इस वर्ड से रिलेटेड कोई क्वेश्चन था शायद। अब वापस से देखोगे हाँ यार क्वेश्चन था, तो उसका आंसर यहाँ पे है।
क्या मेरी बात समझ में आ गई है? तो सबसे पहले क्वेश्चन रीड करा, फिर पैसेज पढ़ा। ये पहली चीज आपको ध्यान रखनी है। दूसरी चीज, खुद से ज्यादा इंफॉर्मेशन मत पेल देना। मान लो कोई ऐसा पैसेज आया जिसके बारे में आपको बहुत नॉलेज है, भाई नासा के ऊपर आ गया पैसेज, नासा की आपको बहुत नॉलेज है, तो आपने सोचा अरे यार इसको क्या ही पता है, मैं डालता हूं अपनी तरफ से। नहीं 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 नहीं, टीचर को गुस्सा आ गया, नंबर काट देगा। टीचर एक पांचवी क्लास का बच्चा है, उसको हर एक चीज आपको समझानी है, जो जो लिखा है सिर्फ उतना ही बताना है, उसको गुस्सा नहीं करना है। गुस्सा कर दिया वो चिढ़ जाएगा, वो नंबर काट देगा। बहुत प्यारा पेपर करके आना है, ऐसा पेपर करना है कि उसको कष्ट ना हो, उसको चेक करने में बहुत स्मूथ लगे। अगर उसको कष्ट, कष्ट लग रहा है चेक करने में तो वो नंबरों में कष्ट दे देगा। क्या मेरी बात समझ में आ रही है? अगर उसको चेक करने में कष्ट हो रहा है तो वो नंबरों में कष्ट दे देगा। इसलिए प्यार से पेपर अच्छे से करके आना है, ज्यादा इंफॉर्मेशन अपनी तरफ से मत घुसेड़ देना कि भैया मेरे को तो ये भी पता था, ये भी पता था, मैंने सब लिख दिया। ना ना ना, जितना पैसेज में है उसी से रिलेटेड सारी चीजें यहाँ पे लिखनी है। क्या मेरी बात समझ में आई? तो सबसे पहले, सबसे पहले आपने रीडिंग सेक्शन उठाया, रीडिंग सेक्शन की ये दो पॉइंट्स आपको क्लियर हो गए। फिर उसके बाद आप गए राइटिंग सेक्शन पे। राइटिंग सेक्शन पे क्यों गए भैया, क्यों, क्या रीजन है इसके पीछे? देखो यार, रीडिंग सेक्शन में आपने आराम आराम से चीजें ढूंढ ढूंढ के करा। अब आपके हाथ दुखाने का टाइम है, अब आपको बहुत सारी चीजें लिखनी है, तो लिखने के लिए अब आप जाएंगे राइटिंग सेक्शन पे। इसमें क्या है, आपके हाथ दुखेंगे, क्या क्या चीजें आपको ध्यान रखनी है, देख, ध्यान से सुनना। देखो सारे फॉर्मेट अच्छे से याद होने चाहिए, ये तो ऑब्वियस सी बात है, जितने भी फॉर्मेट्स हैं पांच पांच मिनट की यार वीडियोस बनी हुई हैं यूट्यूब पे, जाके देख लेना। हर एक चीज के अच्छे से फॉर्मेट और एक एक एग्जांपल देख लेना, आपको सब चीज क्लियर हो जाएगी। फॉर्मेट सुबह उठ के एक बार और देख के चले जाना, इससे क्या होगा, आपके माइंड में एकदम क्लियर है, आपको क्वेश्चन दिखा, आपने फॉर्मेट उसी तरफ से बता दिया, जो भी डब्बे डब्बे बनते हैं वो सब आपको पता ही है। दूसरी चीज, एक बार पहले रफ में पॉइंट, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट। क्या होता है कि हम क्वेश्चन लिखने बैठते हैं, या फिर मान लो हम राइटिंग सेक्शन में पैसेज लिखने बैठे, या कोई भी चीज है आपके राइटिंग सेक्शन में वो आप लिखने बैठे। ये मैं कॉमन एग्जांपल दे रहा हूं आपको, चाहे लॉन्ग आंसर्स हो गए, चाहे इंग्लिश के पैसेज हो गए, चाहे इंग्लिश के आपके राइटिंग सेक्शन हो गया, चाहे हिंदी का राइटिंग सेक्शन हो गया, हर एक के लिए ये चीज ध्यान रखना। जब भी, जब भी आप कोई बड़ा आंसर लिखने बैठ रहे हो तो कॉपी का सबसे आखिरी पेज उठाना, जो आपकी आंसर शीट होती है, आंसर शीट का सबसे आखिरी पेज उठाना, उस आखिरी पेज पे लिख देना रफ वर्क, ठीक है, हेडिंग डाल दो रफ वर्क और एक कांटा मार दो, क्योंकि क्या होता है एंड में बच्चे कांटा मारना भूल जाते हैं, तो आपने पहले ही कांटा मार लिया। अब क्या करना है कि आपको इस, इस राइटिंग सेक्शन का जो भी क्वेश्चन है उससे रिलेटेड जो जो इंफॉर्मेशन दिमाग में आ रही है वो सारे यहाँ पे लिख लेना कि भाई ये भी लिख दूंगा, ये भी लिख दूंगी, ये भी लिख दूंगी, ये भी लिख दूंगी, ये भी लिख दूंगी। जो भी पॉइंट दिमाग में आ रहे हैं एक बार दो मिनट रुक के पहले सोच के लिख देना। आप कहोगे भैया टाइम वेस्ट होगा, मैंने कहा नहीं टाइम बचेगा, देख क्यों बचेगा। तूने क्या करा, सारे पॉइंट्स पहले लिख दिए कि ये पॉइंटर्स मेरे को इसमें इंक्लूड करने हैं। अब तू एक फॉर्मेट में, एक सीक्वेंस में इनको बांट ले कि पहले ये लिखूंगा, फिर ये लिखूंगा, फिर ये लिखूंगा, फिर ये लिखूंगा, फिर ये लिखूंगा। अब लिखना शुरू कर, तो क्या होगा, एक पैटर्न में लगेगा। ऐसा नहीं लगेगा कहीं का सर कहीं का पैर जोड़ दिया। क्या होता है, हम लिखना शुरू करते हैं, लिखना शुरू करते हैं, लिखना शुरू करते हैं, एक पैसेज लिखा, एक, एक पैराग्राफ लिखा, पैराग्राफ लिखने के बाद लगा यार ये भी तो ऐड कर सकता था, यार ये भी तो ऐड कर सकती थी और अच्छा हो जाता।
तो ये जो भी ऐड कर सकता था, कर सकती थी, वो पहले लिख लो एक जगह। इससे क्या होगा, आपको पता है क्या क्या ऐड करने हैं। अब वही सारे दिख के आपको उनको वहां पे पॉइंटर्स को ऐड करना है, उन्हीं पॉइंटर्स के हिसाब से आपको पैराग्राफ लिखना है। क्या मेरी फील समझ में आई जो मैं बताना चाह रहा हूं? पहले ही सारे पॉइंटर्स लिख लो, दो मिनट ज्यादा लगेंगे, पर पर आपका क्वेश्चन का जो फॉर्मेट है, जो क्वेश्चन का आपका आंसर है, वो बहुत प्यारा बनेगा। हर एक चीज ऐसा लगेगा कि हाँ यार लिंक्ड है, यहां से कुछ, यहां से यूज, यहां से यूज, यहां से ये लिंक्ड है। वरना आप डायरेक्ट लिखने बैठोगे, मान लो कुछ और पॉइंट दिमाग में आया, आपने टेप दिया वहां पे, अरे यार कोई सर कोई पैर कहीं भी जोड़ दिया। क्या मेरी बात समझ आ रही? बहुत इंपॉर्टेंट है लॉन्ग आंसर्स में, और आपके जितने भी ये बड़े आंसर्स होते हैं इनमें। काटा पीटी कम करना मेरी जान, ये नहीं कि आपको फॉर्मेट याद नहीं था, आपने कुछ और फॉर्मेट पे बना दिया, फिर आपने कुछ सोचा यार ये फॉर्मेट था ही नहीं, फिर आपने काट दिया। नहीं नहीं नहीं, फॉर्मेट अच्छे से याद रखना। इन राइटिंग सेक्शन में जितना कम हो सके उतनी कम काट पीट करना, और काट पीट करनी भी लग जाए, करनी भी पड़ जाए तो कैसे काटना होता है, सिर्फ ऐसे, बस। ये नहीं यहाँ पे लगे हुए हैं, अरे हटा दो यार, हटा दो, गलती से पढ़ना ले यार, गलती से पढ़ना ले यार, मैंने तो अपनी क्रश का नाम लिख दिया, गलती से पढ़ना ले, ऐसा नहीं होना चाहिए। नॉर्मल बस एक कट मार दो। क्या मेरी बात समझ में आई? आगे बढ़ते हैं। आखिरी पॉइंट आपका इसमें है राइटिंग सेक्शन में कि कोई भी विवादित बयान मत लिखना। ये नहीं भैया मेरे को तो ये फनाला पार्टी अच्छी लगती है, मैंने तो ये लिख दिया, भैया मेरे को तो ये बेकार लगता है पॉलिटिक्स में, ये लिख दिया, भैया मेरे को तो ये चीज गलत लगती है भारत में, मैंने ये लिख दी। विवादित बयान नहीं लिखने, विवादित बयान नहीं लिखने। टीचर का कोई और ओपिनियन हो सकता है, अगर उसको गुस्सा आ गया, अगर उसको वो फलाना पार्टी पसंद है और तुम्हें ये फलाना पार्टी पसंद है, नंबर काट देगा। तो इसलिए कोई भी ऐसा ऐसा वर्ड मत यूज करना, कोई भी ऐसा पॉइंट मत यूज करना जो कि दिक्कत कर सकता है, जो कि ओपिनियन मैटर करता है। क्या मेरी बात समझ में आ रही है? अगले पॉइंट पे चलते हैं। अगला पॉइंट भाई आपने क्या करा, रीडिंग सेक्शन करा, हाथ सही सही थे, फिर हाथ थोड़े थकाए, है ना, हाथ आपके थोड़े से थक गए। अब इसके बाद क्या करो, हाथों को आराम दो, ग्रामर सेक्शन करो, फिर वापस से आपको हाथों को थकाना है। आखिरी में आपको करना है लिटरेचर सेक्शन। क्यों भैया आखिरी में लिटरेचर सेक्शन क्यों? इसके पीछे ये रीजन है, पहला तो ये क्योंकि यही बचा है, दूसरा रीजन ये लिटरेचर सेक्शन आखिरी में करने का ये रीजन है क्योंकि लिटरेचर सेक्शन के आंसर जो हैं वो आपको दिमाग में पता है, आपको आपको रीडिंग सेक्शन के आंसर आखिरी नहीं पता होते, इसके आंसर्स आपको ढूंढने होते हैं। लिटरेचर के जो आंसर होते हैं वो आपको पता होते हैं कि यार ये ये चीज लिखनी है। तो अगर आपके पास कम टाइम भी होगा तो आप इनके आंसर्स लिख पाओगे, जल्दी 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 करके लिख पाओगे। पर अगर कम टाइम होगा और आप इनमें से कोई एक सेक्शन उठा लोगे, राइटिंग या रीडिंग, तो आप कुछ भी अड़ाप शड़ाप लिख के आओगे, आपके नंबर कट जाएंगे। तो आखिरी में हमेशा वो वाला सेक्शन उठाओ जिसके बारे में आंसर आपको पता होते हैं। तो आपको क्या करना है, जल्दी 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 लिखने जाना है, सोचना नहीं है, बस जल्दी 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 लिखने जाना है। समझ आई मेरी बात? राइट, लिटरेचर में आपको क्या ध्यान रखना है कि कोशिश करना जो टेक्स्ट बुक के फ्रेजेस हैं, टेक्स्ट बुक फ्रेजेस क्या होता है भैया? टेक्स्ट बुक फ्रेजेस मतलब होता है कि यार लाइंस उठा ली आपने चैप्टर में से ही, तो इसलिए चैप्टर रीड करके जाना।
ये नहीं खाली स्टोरी सुन के चले गए दस मिनट में, नहीं नहीं, एक बार रीड जरूर करके आना, आपको पता होना चाहिए कौन सी लाइन कौन से चैप्टर की है। कई बार डायरेक्ट वैसे सवाल भी आ जाते हैं, आपको पता है। दूसरी चीज, जो भी पोम्स होती हैं, पोम कहते हैं पोएम बोलते हैं, हम तो पोएम बोलते थे, आजकल के अंग्रेज बच्चे पोएम पोम बोलते हैं। तो जो भी पोएम होती हैं, जो पोम होती हैं, उनके मीनिंग आपको पता होने चाहिए, क्योंकि उससे भी डायरेक्ट सवाल आ जाते हैं, आपको पता है। राइटर्स के जो नाम है, राइटर्स के जो नाम है, ये एक बार रट के चले जाना, ये बेसिक बेसिक चीजें जो आपको पता है। आंसर को लिखने का फॉर्मेट, मान लो आपके पास कोई एक आंसर आया, अब आपको उसको लिखना है। एक सबसे प्यारा फॉर्मेट होता है जो कि टीचर्स को बहुत पसंद आता है, वो ये है कि देखो आंसर्स को तीन पैराग्राफ में बांटो। सबसे पहला पैराग्राफ होता है इंट्रो पैराग्राफ। इंट्रो पैराग्राफ में आप क्या करोगे, आप लिखोगे कि ये जो क्वेश्चन है ये इस चैप्टर में से आया है और इस चैप्टर में का लेखक ये है। इस तरह से आपने इंट्रो पैराग्राफ लिखा। फिर उसके बाद आता है आपका मेन पैराग्राफ। मेन पैराग्राफ में आपने जो भी क्वेश्चन में उसमें पूछा गया है उससे रिलेटेड सारी इंफॉर्मेशन यहाँ पे लिखनी है। फिर उसके बाद लास्ट जो होता है उसे हम कहते हैं कंक्लूजन पैराग्राफ। आप अगर मैक्सिमम आंसर्स इस फॉर्मेट में लिखोगे तो आपके नंबर मैक्सिमम मिलेंगे। तो हमेशा इस तरह से लिखना, सबसे पहले इंट्रो पैराग्राफ, फिर उसके बाद मेन थीम, मेन थीम में जो भी क्वेश्चन में पूछा उससे रिलेटेड सारा इन्फॉर्मेशन यहाँ डाल दी, और कंक्लूजन में कि भाई क्वेश्चन में ये पूछा गया था इसलिए हमारा ये ये है। इस तरह से करके हम तीन पैराग्राफ में अपने आंसर्स को लिखें। इससे आपका क्या होगा, एक आंसर अच्छे फॉर्मेट में दिखेगा, टीचर को लगेगा कि हाँ यार एक बहुत अच्छा फॉर्मेट है, इस हिसाब से उसको वो आंसर को नंबर देंगे। क्या मेरी बात समझ में आई? आखिरी चीज जो आपको ध्यान में रखनी है, कुछ काम की बातें हैं आपकी। सबसे पहला, जो भी सेक्शन उठाओ उसको कंप्लीट करना। ऐसा मत करना कि आपने मान लो सेक्शन ए उठाया, सेक्शन ए उठाने के बाद उसमें से दो सवाल आते थे, दो सवाल करे, फिर उसके बाद आपने सेक्शन बी कर दिया, सेक्शन सी कर दिया, और सेक्शन सी के बाद आपको लगा यार सेक्शन ए का आंसर आता है, वो सेक्शन सी में डाल दिया। नहीं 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 नहीं, जो सेक्शन उठाया सारे सवाल उसके वहीं होने चाहिए। मैं फिर बोल रहा हूं, टीचरों को कष्ट मत देना, ऐसा गलत नहीं है करना, पर टीचर को कष्ट क्यों दो, वो कंफ्यूज हो जाएगा, अरे यहाँ पे पहला कर रखा है, यहाँ पे चौथा कर रखा है, यहाँ पे सातवां कर रखा है, ऐसा मत करना। जो सेक्शन उठाओ उसे पूरा कंप्लीट वहीं करना, उसे पूरा कंप्लीट वहीं करना। ये चीज आपको ध्यान में रखनी चाहिए। दूसरी चीज, ये आपको पता ही है, हर एक टीचर बोलता है, पर आप ये भूल जाते हो। बहुत कम बच्चे होते हैं जो कि अंडरलाइन कर रहे होते हैं मेन थीम को, मेन पॉइंट्स को, हेडिंग्स को, सब हेडिंग्स को। तो जितने भी मेन हेडिंग है, सब हेडिंग है, कोशिश करना सब हेडिंग्स इंक्लूड करो आप आंसर्स में। जो भी मेन पॉइंट्स है उनको अंडरलाइन जरूर कर देना मेरी जान। पता आपको होता है पर आप भूल जाते हो, आपको आलस आता है आखिरी में, वो आलस मत दिखाना। पांच नंबर ज्यादा मिल जाते हैं इन सारी चीजों से। क्या होता है, टीचर डायरेक्ट उन पॉइंट पे जाता है, तो आपके और जगह जहां पे भी स्पेलिंग मिस्टेक होती है उसमें नंबर कटने के चांसेस कम हो जाते हैं। इसलिए बोला जाता है कि आप अंडरलाइन कर दो, टीचर ने सिर्फ अंडरलाइन वाले पढ़े और उसने क्या करा, उसने उस आंसर का पूरा नंबर दे दिया। तीसरी चीज, शुरुआत में अच्छी हैंडराइटिंग लिख देना। ये मत करना कि शुरुआत में ही आपने राइटिंग में बिल्कुल ऐसे लिख दी कि टीचर को समझ में नहीं आ रही। शुरू के चार पेज तो अच्छे कर देना, टीचर ने पेपर खोला है उसका मूड तो अच्छा रहे, क्योंकि क्या पता आपके पिछले वाले बच्चे ने बहुत ही बेकार मूड कर दिया हो, तो इसलिए उस मूड से आपका पेपर ना चेक हो। क्या करना है आपको, अच्छी राइटिंग में लिख के आना है। शुरुआत के तीन चार पेज अच्छे लिखना, उसके बाद तो सबकी राइटिंग खराब हो जाती है, मेरी भी हो जाती थी, पर शुरुआत के तीन चार पेज अच्छी राइटिंग में होने चाहिए।
स्पेलिंग की मिस्टेक्स कैसे बचे भैया? स्पेलिंग स्पेलिंग की मिस्टेक से बचने का सबसे बेस्ट तरीका यह होता है, बहुत ज्यादा बड़े वर्ड्स, बहुत भारी वर्ड्स को अवॉइड करो। जब भी कोई एक लाइन लिखने जा रहे हो तो बैक ऑफ द माइंड सोच लो इस लाइन में कोई भारी वर्ड तो नहीं है, अगर वो भारी वर्ड है तो उसको रिप्लेस कर दो कोई आसान वर्ड से। ये होता है स्पेलिंग मिस्टेक से बचने का तरीका कि जो भी लाइन लिखने जा रहे हो दो सेकंड रुक के सोच लो क्या लाइन लिखने वाला हूं, उसमें कोई ऐसा वर्ड है जो कि बहुत भारी वर्ड है, उसको रिप्लेस कर दो एक आसान वर्ड से। दूसरी चीज, हमारे पास ना कई बार आखिरी में टाइम नहीं होता कि हम पूरा पेपर को वापस चेक करें, जरूरी नहीं है हर, हर बच्चे के पास टाइम हो। तो क्या करो, जैसे ही एक आंसर लिख लिया उसको वहीं तुरंत जल्दी से रीचेक कर लो कि कोई स्पेलिंग मिस्टेक तो नहीं हुई, क्योंकि दो ही जगह है जहां नंबर कटेंगे, या तो स्पेलिंग मिस्टेक या फॉर्मेट। तो एक बार ऊपर उठ के जैसे ही आपका आंसर कंप्लीट हुआ, वापस से ऊपर से जल्दी से दो सेकंड में चेक कर लिया कोई आंसर, कोई स्पेलिंग मिस्टेक तो नहीं है, है तो सही कर दो, नहीं है तो बहुत बढ़िया, अगले चैप्टर अगले एक लाइन डाल के अगले आंसर पे आ गए। पांचवा, जो भी वर्ड लिमिट दी है उस पर स्टिक करना। आप टॉपर्स के आंसर शीट उठाना, टॉपर्स के आंसर शीट कभी ये नहीं करती कि एक नंबर में चार चार पैराग्राफ लिख दिए, नहीं, उसको पता है एक नंबर का सवाल है, टू द पॉइंट आंसर चाहिए, लिख दिया। तो जितनी आपको वर्ड लिमिट दी गई है उसी में स्टिक रहना। ये मत सोचना मैं चार पेज भर दूंगा तो ज्यादा नंबर मिल जाएंगे, अरे चार पेज भर देगा तो चार पेज में स्पेलिंग मिस्टेक निकलने के ज्यादा चांसेस हो जाएंगे। तो जितना बोला है उतनी वर्ड लिमिट में आपको लिख के आना है। यही सारी चीजें आपको ध्यान रखनी है। हिंदी का पेपर है, बहुत आसान पेपर है। इसी तरह से आपकी इंग्लिश की भी वीडियोस आएंगी, आगे जो भी पेपर आएंगे उन सब की वीडियोस हम यहाँ पे इस चैनल पे ला रहे होंगे, ठीक है। आपका भैया आपके साथ चौबीस बटे सात खड़ा है। ये ऐसा टाइम है जिसमें बहुत डर रहे होते हैं बच्चे, मैं हूं ना यार, मत डरो। आप हर पेपर के बाद कहोगे भैया बहुत आसान पेपर आया था, आप हर पेपर के बाद आके कमेंट करोगे भैया बहुत आसान पेपर आया था। इतना विश्वास रखो मेरे पे, ठीक है। बहुत अच्छे पेपर जाते हैं हर साल, मैंने देखा है, मेरे को चार पांच साल हो चुके हैं यार ऑनलाइन एजुकेशन में, यहाँ पे मैंने देखा है बच्चे बहुत पैनिक करते हैं, पर बहुत अच्छा पेपर आता है, बहुत आसान पेपर आता है। आप करके आओगे, आप फोड़ के आओगे, इस बात की गारंटी है। तब तक के लिए भाई पढ़ना है, फोड़ना है, कहर मचा देना, आग लगा देनी। और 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 आप सभी के लिए उन्नीस तारीख को आ रहा है एक सरप्राइज, जिसका छोटा सा टीजर अब इस वीडियो के बाद आपको मिलने वाला है। चलो।